इस वीडियो में बहुत ही इजी सा कंसेप्ट हम देखेंगे आज। टर्म देखने में मुश्किल लगती है लेकिन बहुत ही इजी सा कंसेप्ट है, विद एग्जांपल्स मैं आपको समझाऊंगी। तो Etymology का मतलब है investigation of word histories. It's mean कि आपने कोई भी वर्ड देख रहे हैं, आ, कोई भी वर्ड है, वो आप ग्रीक है, कोई भी चीज़ है, इंग्लिश का वर्ड है, जब आप उसको फर्स्ट लुक देखते हैं तो आपके माइंड में अक्सर ये क्वेश्चन आ जाता है कि ये वर्ड बोरो कहाँ से हुआ है, यानी ये वर्ड कैसे आया, इसकी हिस्ट्री क्या है। तो जब आप उसके बारे में इन्वेस्टिगेट करना शुरू करते हैं ना कि इसकी हिस्ट्री क्या है, ये वर्ड कहाँ से आया है या कैसे बॉर्न हुआ, इसका ओरिजिन क्या था, वो चीज़ होगी Etymology, यानी किसी वर्ड की हिस्ट्री देखना कि अब देखें बहुत से नंबर ऑफ़ वर्ड्स हैं जो आपने की अपनी लैंग्वेज के नहीं होंगे। इंग्लिश में बहुत से वर्ड्स ऐसे होंगे जो इंग्लिश के नहीं होंगे बल्कि ये लैटिन से बोरो किए होंगे होंगे या किसी और लैंग्वेज से, ग्रीक से लिए गए होंगे। तो वो वर्ड्स जो हैं उसके बारे में जानना कि ये कहाँ से आए या इनका ओरिजिन क्या था या किसी ओल्ड इंग्लिश से कोई वर्ड लिया गया है, तो वो सारी चीज़ें जो हैं Etymology के अंदर कंसीडर की जाती हैं। जैसे कि आप एक एग्जांपल ले लें, यहाँ पे एक वर्ड है बायोलॉजी। अब बायोलॉजी जो है ये ग्रीक से लिया गया है, यानी ये वर्ड कहाँ से आया है, ग्रीक वर्ड है, ये इंग्लिश का वर्ड नहीं है, ये ग्रीक से हमने बोरो किया है, जिसमें बायोस का मीनिंग है लाइफ एंड लोगोस का मीनिंग है स्टडी, यानी कि लाइफ को स्टडी करना। तो ये ओवरऑल एक कंबाइंड मीनिंग दिया है। बायो एक अलग मीनिंग वर्ड था, लोगोस अलग वर्ड था, और ये दोनों कहाँ से लिए गए, ग्रीक से, और दोनों को मिला के कम्बिनेशन ऑफ बायोलॉजी बन गया। तो ये चीज़ें होती हैं Etymology. बहुत ही ईजी सा कंसेप्ट था, I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। इससे रिगार्डिंग आपको कोई क्वेश्चन है, आपको कोई ओपिनियन है, आप कुछ भी शेयर करना चाहते हैं तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। And thank you so much for watching.